हजारों सालों से योगा लोकोद्वार परियोग में लाया जा रहा है योग करने के क्या लाब हैं यहाँ आप तभी जान सकते हैं जब आप योग करेंगी योग आपकी जिन्दगी में फिजीकल और इस्पिच्वल डिसिप्लीन लाता है आज हम आपको योग से होने वाले कुछ फायदों के बारे में बताएंगे नमबर एत भावनाव पर नियंतरन योग करने से आप इस बात को अच्छी तरह से समझेंगे कि जिन्दगी में आपकी किसी से भी प्रतियोगिता नहीं है और आप स्वयम अपने आप के लिए अपने आप को बहतर बनाएंगे योग करने से आपके अंदर खुद पर नियंतरन रखने की छमता आ जाएगी नमबर दू आपके अंदर ज़्यादा इस्वास आने लगेगा योग करने से आप अपने आप से और अपने सरीर से अच्छी तरह से जुड़ेंगे आप अपनी जिंदगी की भरपल को खुल कर जीने लगेंगे जब आप वियासा योग करेंगे तब आप खुद महसूस करेंगे कि आप अपने सरीर से क्या-क्या कर सकने की छमता रखते हैं योग से आप अपने मास पेशियों को मजबूत कर सकेंगे नमबर तिन आप अपने खाने के प्रती और भी जागरूप हो जाओगे क्योंकि योग सिधा आपके दिमाग पर अच्छा प्रभाव डालता है असान लगने लगेगा इसके अलावा आपकी डाजेस्टिस विष्टम भी बहतर होगी नमबर चार योग से आपको अच्छी निन आएगी जब आपको अच्छी निन आती है तो आपकी प्रोड़क्टिविटी भी बढ़ जाती है और आप में तना भी कम हो जाता है नमबर पांच आप में अपने कारियों के प्रती और भी जागरुकता आजाएगी आपको अपने सरीर के बारे में अच्छी तरह से पता लगेगा कि आपका सरीर अलग-अलग इस्थितियों में कैसे प्रतिक्रिया देता है पूरे दिन आपकी सोच पोजिटिव रहेगी जिससे आप हर काम को अच्छे धंग से करेंगे नमबर छे योग करने से आपको सांस लेने की अलग-अलग तक्निकों के बारे में पता चलेगा जिससे आप मनेग ज्यानिक रूप से और सारेरिक रूप से मजबूत बनेंगे और पूरे दिन में आने वाले तनाव से मुक्त हो जाओगे